Hello friends, my name is Rajan. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम Google fonts को ऑनलाइन और ऑफलाइन कैसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ आएगा अच्छे से कि गूगल फॉन्ट को कैसे यूज़ किया जाता है ऑनलाइन और ऑफलाइन। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। लाइक करने से यार मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए और मेरी वीडियो को एंड तक देखिए। गाइस, अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मैं अपने Instagram Id का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए हम गूगल फॉन्ट को यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। तो गूगल फॉन्ट को यूज़ करने के लिए हमें गूगल पे सर्च करना पड़ेगा Google fonts, और हमने इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है fonts dot google dot com. ये देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे फॉन्ट्स हैं और आपके पास यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस भी हैं। जैसे कि आपको कोई पर्टिकुलर फॉन्ट यहाँ पे सर्च करना है तो आप वो कर सकते हैं, और यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं कि जो टेक्स्ट है वो कैसे दिखेगा। जैसे कि मैं देखना चाहता हूँ कि वेलकम टू माय चैनल कैसा दिखेगा। ये देखिए, अगर मैं रोबोटो यूज़ करूँगा तो ये जो टेक्स्ट है वो ऐसा दिखाई देगा, और बाकी सारे फॉन्ट्स में भी आप देख सकते हैं कि कैसा दिखाई देगा जो टेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिखा है। और यहाँ से मैं फॉन्ट साइज़ इंक्रीज डिक्रीज भी कर सकता हूँ, ये देखिए। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे एक फॉन्ट यूज़ करके बताता हूँ कि यहाँ पे हम यूज़ करेंगे पॉपिंस। सो पॉपिंस फॉन्ट में मैं यहाँ पे रेगुलर वाले को यहाँ पे क्लिक करूँगा, सिलेक्ट दिस स्टाइल। सो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देखेंगे एक पॉपअप आया मेरे पास। यहाँ पे एक लिंक टैग है और यहाँ पे इंपोर्ट है। अगर आप चाहते हैं कि मैं HTML में इसको यूज़ करूं तो आपको लिंक टैग का यूज़ करना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि मुझे HTML file में कुछ चेंजेस नहीं करने हैं और मुझे CSS में लगाना है तो आपको इंपोर्ट का यूज़ करना है। मैं आपको यहाँ पे दोनों यूज़ करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं इसे कॉपी करता हूँ और मैं आपको इसे स्टिकी हेडर वाले में यूज़ करके बताऊंगा, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको सिखाया था स्टिकी हेडर। देखिए मैंने इसमें से लाटो फॉन्ट फैमिली डिलीट कर दिया है और अब मैं इसमें पॉपिंस यूज़ करूंगा। सो, इसका कोड मैंने यहाँ पे ओपन कर रखा है। HTML में यूज़ करने के लिए मैं हेड टैग के अंदर लिंक को पेस्ट कर दूंगा, लिंक टैग को, और मैं इसे सेव कर दूंगा। अब CSS में जाके मैं पैराग्राफ का फॉन्ट चेंज करूंगा। आप देख सकते हैं कि पैराग्राफ का फॉन्ट अभी कैसा आ रहा है, तो इसका फॉन्ट हम चेंज करते हैं। तो मैं यहाँ से कॉपी करूंगा और यहाँ पे फॉन्ट फैमिली पेस्ट कर दूंगा। सेव, ब्राउजर में जाके मैं रिफ्रेश करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पॉपिंस फॉन्ट हमारा यहाँ पे चल चुका है। बट मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मुझे ये लाइट चाहिए, फॉन्ट वेट इसका एकदम लाइट हो। तो उसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इस लाइट वाले को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट दिस स्टाइल, यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉन्ट वेट 300 भी ऐड हो गया है। तो मैं अब इस वाले को कॉपी करूंगा, यहाँ पे जाऊंगा लिंक से मैं रिप्लेस कर दूंगा, सेव करूंगा और यहाँ पे मुझे फॉन्ट वेट यूज़ करना पड़ेगा 300। सेव करता हूँ, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश करता हूँ। ये देखिए हमारे यहाँ पे फॉन्ट वेट 300 लग चुका है। अगर हमें ये बोल्ड चाहिए तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं बोल्ड। सो यहाँ पे मैं सिलेक्ट दिस स्टाइल करूँगा और यहाँ पे इस लिंक को कॉपी करके लिंक टैग से रिप्लेस कर दूंगा। सेव करता हूँ, ब्राउज़र में जाके मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अभी तो यहाँ पे लाइट आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे फॉन्ट वेट 300 किया हुआ है। तो यहाँ पे मैं फॉन्ट वेट 700 कर दूंगा तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये बोल्ड हो जाएगा। ये देखिए ये बोल्ड हो गया है। अगर हम यहाँ पे इटैलिक यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इटैलिक वाला भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे और ज़्यादा बोल्ड यूज करना चाहते हैं 900 फॉन्ट वेट, आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्लैक 900, तो हमें इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा, इसको कॉपी करके यहाँ पे इससे रिप्लेस करना पड़ेगा और यहाँ पे फॉन्ट वेट हमें करना पड़ेगा 900। सेव, रिफ्रेश। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा फॉन्ट वेट जो है वो 900 हो चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम दो फॉन्ट कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी पॉपिंस फॉन्ट यूज़ किया है तो मैं यहाँ पे बैक जाऊँगा, मुझे रेलवे फॉन्ट यूज़ करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और मुझे रेलवे का जो फॉन्ट यूज़ करना है वो यहाँ पे मैं सेमी बोल्ड फॉन्ट चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, सिलेक्ट दिस स्टाइल, क्लिक किया मैंने यहाँ पे और मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और दोनों लिंक को यहाँ पे मैं रिप्लेस कर दूंगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फॉन्ट फैमिली पॉपिंस भी है जिसका फॉन्ट वेट मैंने यहाँ पे लिया था 300, 400, 700 और 900। और यहाँ पे जो सेकंड फॉन्ट फैमिली है वो है फॉन्ट फैमिली रेलवे जिसका फॉन्ट वेट मैंने यूज किया है 600। तो यहाँ पे मैं फॉन्ट फैमिली की प्रॉपर्टी कॉपी कर लूंगा रेलवे वाली और यहाँ पे जाके मैं इन एंकर्स का जो फॉन्ट फैमिली है वो चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे फॉन्ट वेट मैं यूज करूंगा 600। सेव, रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एंकर की फॉन्ट फैमिली चेंज हो चुकी है। तो गाइस आपको पता चल गया होगा कि हम मल्टीपल फॉन्ट्स कैसे यूज कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम इंपोर्ट के थ्रू फॉन्ट को कैसे यूज करेंगे। तो मैं यहाँ से ये सब डिलीट कर देता हूँ और पी टैग से भी ये मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से लिंक टैग को रिमूव कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ, CSS को भी सेव कर देता हूँ, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये पहले की तरह हो चुका है, यहाँ पे कोई फॉन्ट नहीं चल रहा है, ब्राउज़र का जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट होता है वही चल रहा है। अब हम इंपोर्ट के थ्रू यहाँ पे फॉन्ट लगाएंगे। सो यहाँ पे मैं इंपोर्ट में जाता हूँ और मैं इसे कॉपी कर लूँगा इंपोर्ट वाले कोड को और यहाँ पे CSS की फाइल में एकदम टॉप पे मैं इसे लगा दूंगा, सेव करूँगा और यहाँ पे मैं फॉन्ट फैमिली प्रॉपर्टी कॉपी करता हूँ पॉपिंस वाली और यहाँ पे एंकर में मैं इसे लगा देता हूँ। सेव, रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एंकर की फॉन्ट फैमिली चेंज हो चुकी है। मैं यहाँ पे इसका फॉन्ट वेट भी यूज़ कर सकता हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे 300 यूज़ कर सकता हूँ, 400 और 700। मैं आपको यहाँ पे 300 यूज़ करके बताता हूँ। फॉन्ट वेट 300, सेव, रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फॉन्ट वेट 300 लग चुका है। मैं आपको दूसरा फॉन्ट यूज़ करके बताता हूँ। फॉन्ट फैमिली रेलवे, रेलवे में लगाऊंगा पैराग्राफ पे, सेव करता हूँ, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश करता हूँ। तो यहाँ पे रेलवे फॉन्ट फैमिली लग चुकी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो रेलवे फॉन्ट फैमिली लगी है उसमें जो फॉन्ट वेट है आप देख सकते हैं 600 है। तो अभी यहाँ पे मैंने एक ही फॉन्ट वेट यूज़ किया है, तो वो यहाँ पे मैंने फॉन्ट वेट नहीं लगाया है यहाँ पे, तो वो ऑटोमेटिकली 600 फॉन्ट वेट लेगा। अगर मैं यहाँ पे 2-3 फॉन्ट वेट लगा दूंगा तो मुझे यहाँ पे फॉन्ट वेट डिफाइन करना पड़ेगा, जौन सा फॉन्ट वेट मुझे चाहिए। तो गाइस आपको पता चल गया होगा कि हम इंपोर्ट के थ्रू और लिंक टैग के थ्रू गूगल फॉन्ट को कैसे यूज कर सकते हैं। बट ये दोनों तब वर्क करेंगे जब हमारे सिस्टम में इंटरनेट वर्क कर रहा होगा। मान लीजिए हमारे सिस्टम में इंटरनेट वर्क नहीं कर रहा है और हमें लोकली काम करना है, तो हमारे पास फॉन्ट्स की फाइल होनी चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ से पॉपिंस फॉन्ट को रिमूव कर दूंगा और रेलवे को भी रिमूव कर दूंगा। और यहाँ पे अब मैं कोई और फॉन्ट यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे, मैं यहाँ पे डांसिंग स्क्रिप्ट फॉन्ट यूज़ करूँगा। सो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं डाउनलोड फैमिली पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। मैं इस फाइल को यहाँ से कट करके स्टिकी हेडर फोल्डर के अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे एक नया फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसका नाम मैं रखूँगा फॉन्ट्स। और अब मैं डांसिंग स्क्रिप्ट फोल्डर के अंदर जाऊँगा और स्टैटिक फोल्डर के अंदर जाऊँगा। ये रही हमारी फॉन्ट्स की फाइल्स और यहाँ पे मैं आपको dancing script bold font use करके दिखाता हूँ। सो मैं इसको यहाँ से कट करता हूँ और फॉन्ट्स फोल्डर में पेस्ट कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे इंटरनेट को ऑफ कर देता हूँ और यहाँ से इंपोर्ट को रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे पॉपिंस फॉन्ट फैमिली को भी रिमूव कर देता हूँ और रेलवे फॉन्ट फैमिली को भी रिमूव कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे फॉन्ट फेस का यूज़ करूँगा, at the rate font hyphen face Font family single quotes और यहाँ पे मैं कोई भी नाम दे सकता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे दूंगा web dev. इसके बाद हमें यहाँ पे सोर्स देना है S R C U R L और यहाँ पे हमने अपनी फॉन्ट की फ़ाइल का पाथ देना है और जो हमारी फॉन्ट की फ़ाइल है वो है फॉन्ट्स फोल्डर के अंदर और अभी हम CSS में हैं। तो सबसे पहले हमें CSS से बाहर आना पड़ेगा, डॉट डॉट स्लैश और फॉन्ट्स फोल्डर में जाना पड़ेगा, स्लैश और यहाँ से फाइल का नाम मैं कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट, और यहाँ पे हमारी फ़ाइल की एक्सटेंशन है TTF और यहाँ पे मैं लिखूँगा डॉट TTF, save कर देता हूँ। फॉन्ट फैमिली यहाँ से कॉपी करता हूँ और एंकर को मैं यहाँ पे ये फॉन्ट फैमिली दे देता हूँ। ब्राउज़र में जाके मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे कि एंकर पे हमारी फॉन्ट फैमिली लग चुकी है। सो गाइस, मैं होप करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि हम गूगल फॉन्ट को ऑफलाइन और ऑनलाइन कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching our video. Please like my video and subscribe to my channel.